दोस्तों, जब से आरबीआई ने नया वाला settlement का पॉलिसी लाया है, उसके बाद से बैंकिंग एसोसिएशन और आरबीआई के बीच में बहुत ज़्यादा विवाद चल रहा है। क्योंकि दोस्तों, आरबीआई ने खासकर कहा है कि जिन कस्टमर ने विलफुल डिफॉल्ट जानबूझ के पैसा नहीं दे रहा है या फिर जो लोग फ्रॉड किया है, उन लोगों के साथ बैंक जाके कॉम्प्रोमाइज settlement करे। सो इसी क्लॉज के चलते बहुत ज़्यादा जो है हंगामा चल रहा है बैंकिंग एसोसिएशन और आरबीआई के बीच में। लेकिन दोस्तों, उस पॉलिसी में एक ऐसा क्लॉज दिया गया है जो आने के बाद से रातों रात बैंकिंग सिस्टम में बहुत बड़ा चेंज हो चुका है, बहुत बड़ा अपडेट हो चुका है। और ये अपडेट जो है उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा जिन बोरोवर ने अपना लोन हाल ही में settlement किया है या फिर settlement करने जा रहे हैं या फिर जिनका लोन NPA जा चुका है, उनके लिए एक बहुत बड़ा वरदान के लिए है। क्योंकि दोस्तों, ऐसा क्लॉज जो मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे प्रूफ के साथ और साथ ही साथ मैं उसका वेरीफाई लिंक भी दूंगा और, और जो भी क्लॉज बताया है उसका मीनिंग क्या होगा वो पूरा इन्फॉर्मेशन मैं आगे बताने वाला हूँ। सो अगर आप भी कोई लोन का ईएमआई नहीं भर पा रहे हो या फिर आपने हाल ही में loan settlement किए हो या फिर करने जा रहे हो तो वीडियो को जरूर देखिए। तो मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know video. Video में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल में नए आए हो, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही वीडियो आगे देखने के लिए। और अगर वीडियो का कंटेंट अच्छा लगता है तो लाइक बटन को जरूर प्रेस करिएगा। तो 2020 में आपको भी पता है कि जैसे ही कोविड आया ऐसे बहुत लोग होंगे जिनका जॉब या बिजनेस बंद हो गया, जिसके चलते उनका लोन डिफ़ॉल्ट हो गया। मतलब उससे पहले उसने कभी भी लोन डिफ़ॉल्ट नहीं किया था, लेकिन उनका जॉब या बिजनेस के चलते उनको मजबूरी में अपना लोन डिफ़ॉल्ट करना पड़ा। और जैसे ही लोन डिफ़ॉल्ट किया उसमें से 80% ऐसे लोग थे जिनका अनसिक्योर लोन था, जिनको मजबूरन loan settlement करना पड़ा। इधर वो settlement नहीं करने के कारण उनका लोन जो है विलफुल डिफॉल्टर या फिर फ्रॉड लिस्ट में चला गया। अभी उनका जो है जॉब या फिर बिजनेस दोबारा चालू हो चुका है, लेकिन अभी इस हालत में नहीं है कि वो पूरा पैसा एक साथ पे कर सके। तो उस सिनारियो में आज के टाइम में अगर उनको लोन की ज़रूरत पड़ रहा है तो बैंक से जाके रिजेक्शन का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि आरबीआई का पॉलिसी ऐसा है कि अगर आपने इससे पहले कोई भी लोन सेटल किया है तो आपको दोबारा लोन मिलना बहुत ही मुश्किल है। सो दोस्तों, इसके चलते ऐसे बहुत लोग, फ्रेश लोग जो है ऐसा settlement लिस्ट में आ चुका है जिनको नया लोन नहीं मिल पा रहा है। अब आपको भी पता है बैंक का जो मेन कमाई होता है वो होता है नया लोन दे के। अगर लोन ही नहीं देगा बैंक तो पैसा कमाएगा कहाँ से और बैंकिंग चलेगा कहाँ से। सो दोस्तों, इसके देखते हुए आरबीआई ने नया पॉलिसी लाया है कि जो कस्टमर settlement नहीं कर पा रहे या फिर जिनका फ्रॉड हो चुका है या फिर विलफुल डिफॉल्टर है, उनके लिए आप बैंक जाके कॉम्प्रोमाइज settlement कर ले। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पे एक बहुत बड़ा अपडेट कर दिया है इस settlement कस्टमर के लिए। मतलब जो भी कस्टमर अभी settlement करेगा उसको बैंक नया लोन दे सकता है। बिल्कुल आप सही सुन रहे हो, जो भी कस्टमर settlement करेगा उसको भी अभी लोन मिल सकता है। अभी आपका क्वेश्चन होगा ये आप कहाँ से बात कर रहे हो, आप हवा में ऐसा कैसे बोल सकते हो। देखिए दोस्तों, मैं हवा में नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पे मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ और इसका लिंक जो है वीडियो का नीचे में दे दूंगा। ये ऑफिशियल आरबीआई का पॉलिसी का लिंक है और इसका मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए क्लॉज नंबर ग्यारह, इसका नाम है कूलिंग पीरियड। यहाँ पे ये बोला गया है कि आप जिन कस्टमर के साथ कॉम्प्रोमाइज settlement कर रहे हो उसको 12 महीने का कूलिंग पीरियड दे सकते हो। 12 महीने मतलब एक साल का आप जो है कूलिंग पीरियड दे सकते हो। एक साल के बाद यहाँ पे आप फ्रेश एक्सपोजर, मतलब यहाँ पे लोन की बात हो रहा है, फ्रेश एक्सपोजर आप मतलब फ्रेश लोन आप दे सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे याद रखिए, ये जो पॉलिसी है, जो क्लॉज है, ये आरबीआई का एकदम स्ट्रिक्ट गाइडलाइन नहीं है। यहाँ पे ये टोटल जो गाइडलाइन है ये सजेशन है। ये गाइडलाइन तब एप्लीकेबल होगा अगर उस बैंक का एमडी या फिर बोर्ड अप्रूवल होता है। मतलब ये जो पॉलिसी है ये टोटली बैंकिंग का इंटरनल पॉलिसी के ऊपर है, मतलब बोर्ड अप्रूवल पॉलिसी के हिसाब से होगा। मतलब बैंक चाहे आपको दे भी सकता है, बैंक चाहे नहीं भी दे सकता है, उस बैंक का इंटरनल पॉलिसी। लेकिन आरबीआई ने यहाँ पे ये सजेशन दिया है कि आप इसको लोन दे सकते हो, जो कि पहले एकदम मना था कि आरबीआई ने कह दिया था कि जो कस्टमर फ्रॉड किया है या फिर विलफुल डिफॉल्टर है उसको आप लोन दे ही नहीं सकते हो। तो ये 2019 मतलब 2007 का उनका जो आदेश था उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, लेकिन उसको चेंज करके ये वाला क्लॉज डाल दिया गया है। अभी आरबीआई खुद ही बोल रहा है जो कस्टमर ने इससे पहले फ्रॉड किया था, विलफुल डिफॉल्टर है या फिर जिसके साथ आप settlement कर रहे हो उसको भी आप फ्रेश लोन दे सकते हो। लेकिन वो अप्रूवल कौन देगा? वो अप्रूवल देगा आपका बैंक का जो मैनेजिंग बोर्ड है, मतलब बोर्ड अप्रूवल पॉलिसी के हिसाब से मिलेगा। सो दोस्तों ये एक अपने आप में बहुत बड़ा जो है फ़ायदा होगा उन कस्टमर के लिए जिनका भी लोन जो है सेटल हुआ है। ये तो मैं रिटेल की बात करूं, उसके साथ साथ दोस्तों और भी बहुत जो कॉर्पोरेट हाउस है जिनको फ्रॉड केस में फंस चुका है, जिनके पास लीगल एक्शन वगैरह चल रहा है, तो वो कस्टमर भी जाके सेटल करके दोबारा लोन ले सकता है। सो दोस्तों आपके राय में क्या है, क्योंकि यहाँ पे बैंकिंग एसोसिएशन इसका जोरदार विरोध कर रहे हैं, क्योंकि उनका कहना है कि इससे जो है आ, जो NPA है उसका काउंट जो है बढ़ जाएगा, क्योंकि लोग और ज़्यादा फ्रॉड करेगा, इसमें बढ़ोतरी ज़्यादा होगा। तो आपका क्या राय है, क्या ये जो प्रोसेस है, ये जो अपडेट आया है, क्या ये सही है या गलत है? आप अपना राय मुझे ज़रूर बता सकते हो इस वीडियो का कमेंट सेक्शन में। और हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।